तो डियर रेंड स्वागत है आप लोगों का आपके अपनी YouTube टैग चनल पब्लिक पोस्टमन में और मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्ट अतुल कुमार जैसे कि दोस्तों मैंने वीडियो के थमनेल में आप लोगों को बताया है कि आज का जो वीडियो है वो दिल्ली ट्रां आने पड़ते हैं बसों के पीछे दोड़ना परता है अपने Office टाइम से पहुंचने के लिए या फिर कहीं भी आपको जाना हो आप destination में पहुंचने के लिए बसों के पीछे जो है दोड़ना परता है कि वाड़ी सो कोई हाथ्सा हो जाता है कोई लेडिस को जैंड़ को बु जाता है एक application मिल जाता है जिसके तुरू आप जो है अपना प्रॉपरली उस बस का route पता कर सकते हैं और उसके साथ साथ दोस्तो लाइब देख सकते हैं कि आपके nearby कौन-कौन सी बसे अभी चल रही है मानलो आपका कोई भी रूट मानलो 110 नंबर आपकी बस की रूट है तो उसमें आपको नहीं मिली एक बस आपके सामने से गुजरी नहीं मिली तो आप देख सकते हैं उस application के अंदर में कि next जो है यह 110 नंबर रूट की बस अभी रूट में कहां पर है और दोस्तों अगर है तो कितनी देर में आप तक पहुंच जाएगी वह सारी चीज़ें आपको जो है वहां पर देख सकते हैं और इसके अलावा most important बात जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि suppose आपको किसी मतलब destination पर जाना है किसी stand पर जाना है और बस ओपर जो लिखा रहता है वो दोस्तों last stoppage का जो है नाम लिखा होता है यानि कि जो बस यहां से मालो की एक रोहिनी से बन करके जो railway station को जा रही है बस तो वहां पर से है कहां कहां जाना है मालो आपको स्टेस railway station से पहले को स्टेंड है बस स्टेंड वहां पर आपको उतरना हो और उसका आपको कैसे पता चलेगा कि यहां पर कौन सी बच जाएगी तो इसके लिए दोस्तों क्या होगा इस वीडियो में आपको इसका solution बताऊंगा 101% आपको जो है इसका solution मिल जाएगा यहां पर और काफी help और information आपको मिल सकती है आज की वीडियो से तो वीडियो में अंतक बने रहीएगा और मोबाइल के स्क्रीन मिले जाकर करके मैं लाइव आपको करके दिखाऊंगा यह सारी सीजें और वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटा सबसे पहले आपको मिले और डियर फ्रेंड्स एक आपसे मैं पूछना चाहता हूं एक रिक्वेस्ट आप लोगों से कि आज के वीडियो की जो है वोईस यानि की आवाज आपको कैसी लग रही है वो कमेंट करके जरूर बताएगा क्योंकि दोस्तों यह मैंने जो इयर फोन लगा रखा है तो मैं इस एयर फोन के तुरू ही जो है वीडियो शूट कर रहा हूं हाला कि मोबाइल से दोस्तों प्रॉपरली शूट नहीं हो पाता है जो वाइस है उसमें जो है नौइजिंग आ जाती है आसपास की तो इसलिए मैंने सोचा कि दोस्तों जो है आज एयर फ करता था दोस्तों फोन मेरा जो है लॉस्त हो चुका है तो मैं इयर फोन से सूट कर रहा हूं तो कमेंट करके बताएगा कि वोइस कैसी आ रही है तो नेक्स टाइम में जो इसको अगर अच्छी होगी तो कंटिन्यू करेंगे अधर्वाइस मैं इसको इंप्रूब करने की को मैं आपको बताऊंगा वीडियो में तक बने रहिएगा और मोस्ट इंपोर्टेंट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा डिटी सी का चार्टर एप है वो आप जाके फटाफट से डाउनलोड कर लीजिए ताकि जो है आप भी यह प्रॉपर्ली स्टेप मॉबाइल के स्क्रिन में हम आ गए हैं और अब सबसे पहले आपको क्या कर लेना है अगर आप लोगों ने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया है तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाकर के चार्टर एप्लिकेशन को जो है डाउनलोड कर लेना है जैसा कि मैंने करने के लिए बोल रहा है तो मैं जुँर बैक चलता हूं और इस एप्लिकेशन को जो है ओपन कर लेता हम अपने को फोन में इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस तरह का आपको जो है इंटरफेस देखने को मिलता है चार्टर एप्लिकेशन का यहां पर आप देख सकते हो में कहीं जाने का प्लान कर रहे हो या फिर डेली ट्रेवल करते हो तो आपको बसों की दिक्कतों का जो सामना करना परता है उससे बचने का जो है यहाँ पर एक उपाए है तो यह option एक live का option आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा यह देख सकते हैं नीचे यह live तो इस पे जो है हमें एकलिक कर देना है लाइफ में जब हम जाते हैं दोस्तो तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अभी मैं जिस location पर हूं तो इसके यह वाल है यहाँ पर आप देखники पुलिवंगस मेट्रो है यहाँ पर पुलिवंगस मेट्रो यहाँ पर आपको सोहरा होगा देख सकते हैं आप लोग इसी के सालसद आपके आज पास जो है नियर वाई आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सारी आपको यहाँ पर बसे जो है दिख रही हैं कलस्टर बसे हो चाहे ल तो आपको जो भी रूट मालो आपका कोई भी रूट हो तो आप देखना चाहते हो कि अभी मैं यहां पर हूं मालो कि मेरे को जो जाना है 127 नंबर बस मालो कि मेरे को जो है 127 बस यहां पर दिख रहा है इसके अंदर मुझे जाना है तो अब इसी बस को आप दूसरे बस को आप देखना चाहते हो कि अभी कहां पर है तो अब देख सकते हैं इसको छोटा करके एक 127 आपको यह यहां दिख रहा है दोस्तो और दूसरा 127 देख सकते हैं कि यह यहां पर अभी आपको एक दिख रहा है कि यह रूट अभी आपके पास कहा है कितने दिर में आ जाएगी तो आपको सारा यहां पर पता चल जाएगा यह तो हो गई कि बस आने की बात सपोज आपको रूट पता है मान लिजिए कि आपको पता है मेरे यहां से जो है कि 106 नंबर जैसे कि अभी यहां उपर आप्शन मि लेगा दोस्तों यह एंटर रूट अभी ब्लैंक है मैं इस पर क्लिक करता हूं इसके बाद यहां पर रूट मान लो की 106 106 दोस्तों मैंने यहां पर रूट डाला है और यह आपको सेलेक करना आप और डाउन कौन सा वाला तो आपको धियान रखना है यह चीज कि 106 अभी स सबसे पहले जो स्टार्टिंग डेस्टिनेशन होता है वह ऊपर रहना चाहिए तो अभी जैसे से कुटूबगड की तरफ जाता है और यह सेकेंड वाला जो है कुटूबगड से पुराने दिल्याता है तो मुझे अभी पता किसका करना है इसका क्योंकि यह नियरवाई है म कि अबको पताया थे यह मैंने लूट एंटर किया अभी दिखा रहे है कि यहाँ पर एकक्स चो चोटा करें अगर आप चोटा क्रेंगे तो आपको और पता लग जाएगा चिह जो है 106 बसे तो यह तो यह सारी तनी सारी नहों पर रास्ते में दिखा रहे हैं यहां पर 106 नमबर बसे जो है यह सारी दिखा रही है यहां पर है यहां पर है और यह में जो इसका है कि यह स्टेशन से बनती है पुराने दिली से बनके चलती है तो यहां से इसका में जो हुआ है रूट अब पता करना है कि इसकी स्टेंड कौन-कौन से है बस स्टेंड मान आपको इसके बीच में कहीं जाना है तो वह हम कैसे पता करेंगे तो इसके लिए यहां पर आपको एक बटन मिलता यह देख सकते हैं और इसकी इंफर्मेशन इसको उपर कीजिए इसको उपर आप जैसे ही करेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर सारे इसके जो है स्टॉप को चैनल में को तेंगे कोई कौन से स्टैंड बसस्टैंड होकर गजरती है यह तो अब सब्सक्राइब करेद करें देगानाि सक्व मानलो मुझे यहां पर रोहीनि मैंने जैसे बतायाँ था एको मालो रोहनी जाना है सक्टर 11 तो ये देख सकते ह्किंप हैं कि वीम हों पहलो हुई जा सकता हूं मैं आथ किसी और नमबर पता है ऐस नमबर आपके सामने से कई सार हो कई और होता है कि मनसे यह इस नो मुझेआ जाना रहते हैं यह जो है कि हमारे स्टेंड पर जाएगी कि लाके नहीं हम इसाथ कर सकते हैं और इसके साथ दोस्तो इसका सी प्रीक करेंगे तो आप देखिए कि जा इसके बारे मेँ डी七 बस non ac bus जो है every 20 minute पर आपको मिल जाएगा और ac bus every 30 minute पर आपको जो मिलता है यानने कि हर 20ड में 106 नमबर की bus जो है बनती है और start होती है गुजरती है और यहां से आप देख सकते हैं कि यह जो है पीक जो है frequency जो होता है पीक यानि की चार पीम इन इसांड को चार से ताइम होता है में जो ऑफिस से चुटी का टाइम होता है चार बज़े से लिए आठ बज़े तक नौन एसी बस यहां पर जो है एवरी पंदरे मिनट और एसी बस इसका जो है नहीं है साम को और इसी तरह से फस्ट एंड लास्ट बस टाइमिंग सापको यहां पर देखेगा फ 154 मिनट यानि कि एग घंटा चोवन मिनट लेता है यह प्रॉपर माले दो घंटा लगबग आपको जो है पुरानी दिल्ली से लेके कुतुबगड दो घंटे का समय लगता है तो यह सारी इंफरमेशन आपको इस जो है एप्लिकेशन के अंदर मिल जाती है और यह सारी सानी से जो है देख सकते हैं आपको समझ में आगया होगा कि आज की वीडियो में मैं आपको क्या इंफरमेशन जो है क्या इंफरमेशन रदेना चाहता हूं और क्या इंफरमेशन मैं आपको दिया है अगर आपको वीडियो इंफरमेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक कर कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है आप लोगों ने तो फटा फट से दोस्तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करें और साथ में जो है बेल आइकन को दबा के ओल पे क्लिक कर लें ताकि ऐसे ही नौलेजबल और इंफरमेटिव वीडियो के जो है न कर दो लोगों एक सब्सक्राइब कर दो सकत्की है लिएक वीडियो के अजीज़ तूर से लोगों एके जो भीडियोग जो है बड्सक्राइब कर अपतों रोगों चुराइबल नहीं किया जो आपके बेलेग।